हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्रिकेट चैनल आज हम लोग बात करेंगे इंग्लेंड वर्स श्री लंका के मैच के बारे में यह मुकाबला खेले जगे हेडिंग लिके मैदान पे वीडियो के अंट तक देखिए वीडियो के मैं आपको बताऊंगा मेरे हिसा आप से कौन सिटी में मुकाबला जीटेगी वीडियो का जरूर सेन तक देखिए तो इन दोनों टीमों के यह प्रेडिक्शन सच हुई है वर्ल्ड कप से पहले ही लोगों ने कहा था कि इंगलन बड़िया पफार्म करेगी तो पफार्म कर रही है जब कि श्री लंका को परेडियों जो के एक्सपिरियंस खिलाडी है इस टीम के उन्होंने जो इतना बड़िया पफार्म नहीं किया है मिडल ओर और लोगर मिडल ओर में दूसरे मिडल ओर बैट्समेन को भी जो अच्छा फार्म दिखाना पड़ेगा तो यह एक कमजोरी रही है श्री लंका की औ पूने टीम में लिआ था हाला कि उन में से कुछ खिज़ाने अच्छा परफांग नेना सेम नहीं है और उसके बाद जरूर PARP में जरूर अच्छे फार्म में जैसे कि जो रूड बड़िया फार्म में जीसन राइब भी जाने से पहले बड़िया फॉर्म में थे बेंट स्टोक्स भी अच्छे रन बना चीके शुरुआत की कुछ मैचेस में उसके पिछले मैच में बहुत बड़ा पॉजिटिव हमने देखा वह था ओएन मॉर्गन की बैटिंग कप्तान लीडिंग फ्रॉंट काफी बड़िया हम सभी जानते हैं सबको उन्होंने हैरान कर दिया तो ऐसे में टीम का कॉन्फिटनस तो काफी बूस्ट अप है ऐसे में और दूसरी टीमों के इनों जो मार्जिन से हराया है वो मार्जिन भी काफी बड़े रहे है तो इंगलंड एक अच्छी स्थी तीम है इस समय तो यह स्थी पर पिछले तीन सालों में तो तीन सो रन तो बनने ही पड़ेंगे और अवरेज पर मुझे लगर इंगलंड अच्छी बैटिंग करती है इंगलंड अगर पहले बैटिंग करती है तो ज्यादा रन बनाएंगे बाकि श्रीलंका का मुझे लग रहे कि वह 300 ही टार्गे इंगलंड के साथ वह अच्छा परफॉर्म कर पाएंगलंड तो काफी बड़िया लग रही है वल्ल्ल कॉप से पहले जरूर कंजर बालिंग लग रही थी पर उसके बाद जिनके बालर्ष ने बड़िया परफॉर्म किया है उसे सभी हैराने फस प्र आश पर यहां पे प्र मुकाबला जीतेंगे इंगलंड आपको कहा लगता है जरूर से कमेंट कीजिए मेरा दो प्रेडिक्शन इंगलंड है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए जाए हिंद